नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले बीए की हिंदी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन और आंसर मैं आपको जो बताने वाला हूँ उस वीडियो में वो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी आपके आने वाले एग्जाम के लिए टॉप लेवल के हैं। सारे क्वेश्चन नए शिक्षा नीति पे आधारित है और सेमेस्टर प्रणाली पे भी आधारित है। आप सभी को मालूम है इस बार सेमेस्टर वाइज एग्जाम होंगे, तो उसी पे आधारित क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो ध्यान से समझेंगे। आपको इस क्वेश्चन जो मैं आपको बताऊंगा इससे काफ़ी मदद मिलेगी आपको, कहीं ना कहीं क्वेश्चन काफ़ी आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बिना देरी को वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको एक एक क्वेश्चन और आंसर समझाने का प्रयास भी हम करेंगे। ध्यान से समझेंगे तो काफ़ी मदद मिलेगी। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए यार दोस्तों, जिससे आप लोगों को जो भी मैं वीडियो प्रोवाइड करूँ वो आप तक नोटिफिकेशन उसका पहुँच सके। ये सारे क्वेश्चन जो आप सभी को मालूम है कि इस बार जो है वो आप सभी के एग्जाम जो है वो सब्जेक्टिव होने वाले हैं, यानी कि लिखित एग्जाम उत्तर पुस्तिका मिलेगी, उस पर आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर लिखना होगा, ठीक है। तो इस बेस के एग्जाम होंगे, तो B first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, ये खास बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं सारे क्वेश्चन फिल्टर करके रखा हूँ, यहाँ पर मैंने 59 से स्टार्ट किए क्वेश्चन, क्योंकि इससे पहले के टॉप लेवल क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, कामायनी के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो कामायनी बहुत ही टॉप लेवल का ये जो आप महाकाव्य, ठीक है, एक महाकाव्य है, ठीक है, महाकामायनी। तो इससे संबंधित आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ आपको क्वेश्चन देखने को ही मिलेगा, ये ध्यान में जरूर रखिएगा। तो जो कामायनी है एक महाकाव्य है जो कि श्री किसकी है, जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। हालांकि अभी आप डिटेल में पढ़ेंगे, आंसर इसका हम बताएंगे तो आप समझ जाएंगे, ठीक है। लिखा है कि कामायनी की कथा पंद्रह सर्गों में विभक्त है, जिसका नामकरण चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, वासना, लज्जा आदि मनोविकार के नाम पर हुआ। ध्यान रखिएगा, तो पंद्रह सर्गों में विभक्त है, जिसका नामकरण चिंता, ठीक है, चिंता, श्रद्धा, आशा, काम, वासना, लज्जा आदि मनोविकारों के नाम पर हुआ है। कामायनी आदि मानव की कथा तो है ही, पर इसके माध्यम से कवि ने अपने युग के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर विचार भी किया है, ठीक है। सारस्वत प्रदेश की प्रजा जिस बुद्धिवादिता और भौतिकवादिता से ग्रस्त हुई, ठीक है, त्रस्त हुई, वही आधुनिक युग की स्थिति है। ध्यान रखिएगा, ठीक है। सारस्वत प्रदेश की जिस बुद्धिमत्ता और भौतिकवादिता से ग्रस्त है, वही आधुनिक यानी कि इस समय की वही, ठीक है, आधुनिक युग की स्थिति है। कामायनी अपने रूपकत्व में एक मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक मंतव्य को प्रकट करती है। प्रसाद ने समरसता, ठीक है, सिद्धांत तथा समन्वय मार्ग का प्रतिपादन किया है। प्रस्तुत कामायनी एक विशिष्ट शैली का महाकाव्य है।
ध्यान दीजिएगा, कामायनी एक विशिष्ट शैली का महाकाव्य है, उसका गौरव उसके युग बोध, ठीक है, परिपुष्ट चिंतन, महत्व, उद्देश्य और पूर्ण शिल्प से निहित है। उसमें प्राचीन महाकाव्यों का सवर्णनात्मक विस्तार नहीं है, पर सर्वत्र कवि की गहन अनुभूति के दर्शन होते हैं। तो यानी ये जो क्वेश्चन है ये कामायनी से संबंधित का क्या महत्व है, इसके बारे में मैंने आंसर बताया। लेकिन ये ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन अति लघुत्तरीय लेवल का है, तो आप लोगों को अति लघुत्तरीय का आएगा तो उस हिसाब से आंसर लिखिएगा, लघु उत्तरीय का आएगा तो उसका थोड़ा बड़ा लिखिएगा, विस्तृत उत्तरीय का आएगा तो उसका और बड़ा लिखिएगा, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय बेस के हैं। तो I hope Kamayani का महत्व आप लोगों को समझ में आ जाया होगा। नहीं भी आएगा तो एक दो बार वीडियो जरूर देखेंगे, नहीं देख रहे हैं तो बाद में क्वेश्चन आंसर आप लोग लिख लीजिएगा, बाद में पढ़ जरूर लीजिएगा, दो से तीन बार देखेंगे तभी आप लोगों को क्वेश्चन आंसर समझ में आएगा। ये मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, ठीक है। एक बार से नहीं आएगा, मैं उसकी गारंटी नहीं लूँगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि महादेवी वर्मा के काव्य की विशेषताएं बताइए। तो जो महादेवी कावित्री जी हैं, ठीक है, उनकी जो काव्य है उसकी क्या मुख्य विशेषता है, क्या उसमें विशेष है, उसके बारे में हम जानेंगे। चलिए पढ़ते हैं आंसर क्या लिखा है। लिखा है कि महादेवी छायावाद के कवियों में और से भिन्न अपना एक विशिष्ट और निराला स्थान रखती हैं। कहने का मतलब यह है जो महादेवी वर्मा जी कावित्री हैं वो छायावाद का छायावाद की कवित्री हैं, ठीक है। ये जो छायावाद के अन्य कवि हैं उनसे ये अलग हैं, यानी कि बहुत ही भिन्न हैं, और ये अपना एक विशिष्ट, एक अपना उच्च स्थान या फिर आप कह सकते हैं एक निराला स्थान रखती हैं, ठीक है। इस तरह आप लोग देख देख सकते हैं बना बना के भी, अगर थोड़ा जानकारी है तो। और लिखा है कि इस विशिष्टता के दो कारण हैं, एक तो उनका कोमल हृदय नारी होना और दूसरा अंग्रेजी और बांग्ला के रोमांटिक, ठीक है, रोमांटिक और रहस्यवादी काव्य से प्रभावित होना। ध्यान रखिएगा, उनके दो कारण हैं जो को आपको मैंने बताया, एक तो कोमल हृदय नारी होना, दूसरा अंग्रेजी और बांग्ला के रोमांटिक और रहस्यवादी काव्य से प्रभावित होना। और लिखा है कि इन दोनों कारणों से एक और तो उन्हें अपने आध्यात्मिक, ठीक है, प्रियतम को पुरुष मानकर स्वाभाविक रूप में अपनी स्त्री, ठीक है, स्त्रियोचित, ठीक है, प्राणानुभूतियों को निवेदित करने की सुविधा मिली है, मिली। दूसरी ओर प्राचीन भारतीय साहित्य और दर्शन तथा संत युग के रहस्यवादी काव्य के अध्ययन और अपने पूर्वता तथा समकालीन छायावादी कवियों के काव्य से निकट का परिचय होने से के फलस्वरूप उनकी अभिव्यंजना सॉरी, उनकी काव्य व्यंजना और बौद्धिक चेतना शत प्रतिशत भारतीय परंपरा के अनुरूप बनी रही। इस तरह उनके काव्य में छायावादी प्रवृत्तियों का समावेश तो है ही, साथ ही भारतीय सांस्कृतिक विशेषताएँ भी विद्यमान हैं। तो ये रही महादेवी वर्मा के काव्य की मुख्य विशेषताएँ जो कि आपको याद रखना। हालाँकि जब इसके बारे में और डिटेल में आप पढ़ेंगे तो इनके जो काव्य की जो मुख्य विशेषताएं वो आपको पॉइंट वाइज करके मिलेंगे, तो पॉइंट वाइज करके आप लोग लिखें, याद करेंगे, समझेंगे तो आसानी होगी, तो ये ध्यान रखिएगा। हालाँकि एक दो बार क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मिल जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिनकी जो उपाधि है वो निराला है, जिनका पूरा नाम मैंने आपको बताया। लिखा निराला का, ठीक है, वैशिष्ट्य निरूपित कीजिए, तो इसके बारे में हम लिखेंगे। आंसर में लिखा है कि निराला सार्वभौम प्रतिमा के शुभ्र पुरुष थे, ठीक है, शुभ्र पुरुष थे। उनकी हिंदी कविता को एक दिशा मिली, ध्यान दीजिएगा, उनकी हिंदी कविता को एक दिशा मिली, एक ऐसी राह मिली जो द्विवेद, ठीक है, द्विवेदी युगीन इतिवृत्तात्मकता, उपदेश प्रवक्ता और नीरसता के कंकड़ पत्थरों को कूट पीस कर बनाई गई थी, ठीक है। वे स्वयं ये, ये एक्चुअली में इसका मतलब ये नहीं कि पत्थर को पीस के बनाई गई, इसका मतलब लैंग्वेज में लिया गया, ना कि रियलिटी में, ठीक है। लिखा है कि वे स्वयं इस राह पर चले और अपने काव्य सृजन को अर्थ, माधुर्य, वेदना और अनुराग से भरते चले गए। यही वजह है कि उनका, ठीक है, यही वजह है कि उनका आ, जो सम, जो इनके यानी कि द्विवेदी युग में इनका जो नामकरण है या फिर नाम है वो आगे दर बाई दर, ठीक है, बढ़ता गया और वो पूरी रूप से, पूर्ण रूप से, ठीक है, वो उसका आधार बना, ठीक है, उसका आधार बना और वो पूर्ण रूप से चला, जिससे द्विवेदी युग के प्रमुख, ठीक है, कवि तो बने ही, साथ साथ में इन्होंने बहुत सारी ऐसी रचनाएँ रची हैं जो कि बहुत ही टॉप लेवल की हैं, जो कि आप लोग निराला के बारे में और भी पढ़ेंगे तो आप लोगों को सारे क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। हालाँकि ये जो क्वेश्चन है, आंसर है, ये सिर्फ अति लघुत्तरीय बेस का यानी कि शॉर्ट आंसर है। मुश्किल से अति लघुत्तरीय क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को, ठीक है, कितने वर्ड में लिख देना है, ज़्यादा नहीं, बस वर्ड तो मैं नहीं कहूँगा, वर्ड में तो आप लोग लिख सकते हैं, अच्छा उसमें तो बता देते हैं कि सौ वर्ड में लिख दीजिए, लेकिन आप लोग जो भी हो सके सौ डेढ़ सौ में लिख सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं इनके बारे में थोड़ा और लिखा, लेकिन यहाँ पर थोड़ा क्रॉस हो गया, मिट गया, मैं उसको भी आपको लोग सुना देता, लेकिन इतना भी आप लोग पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा। हालांकि नेक्स्ट वीडियो आएगी तो उसमें निराला जी के बारे में और, और आपको समझा देंगे, ठीक है।
लिखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि अज्ञेय प्रयोगवाद के प्रतिष्ठापक, ठीक है, प्रतिष्ठापक हैं। तो इसके बारे में पढ़ते हैं और आपको हम समझाने का प्रयास करेंगे। लिखा है कि अज्ञेय जी की प्रमुख काव्य कृतियाँ भग्नदूत, चिंता, ठीक है, इतलम, हरि, खास पर क्षण भर, ठीक है, खास पर क्षण भर, बावरा अहेरी, इंद्रधनु रौंदे हुए, अरि ओ करुणा प्रभा, मैं आँगन के पार द्वार, ठीक है, कितनी नाव में कितनी बार, क्योंकि मैं उसे जानता हूँ, सागर, मुद्रा, नदी की बांक पर छाया आदि अज्ञेय जी का विश्वास, ठीक है, अस्तित्ववादी दर्शन में था। उनकी कवि, ठीक, कविता यात्रा इसका प्रमाण है। प्रेम, प्रकृति और पीड़ा को नए रूप से प्रस्तुत करने वाले अज्ञेय जी अपनी प्रयोगशील और प्रगतिशील प्रवृत्ति के कारण अपने, ठीक है, परवर्ती काव्य में, ध्यान दीजिएगा, परवर्ती काव्य में किंचित आध्यात्मिक हो गए। मानव शक्ति के विश्वासी प्रेम के पुरस्कर्ता और वेदना को शक्ति का स्रोत मानने वाले अज्ञेय जी के काव्य में नए बिंब, नए प्रतीक और नए उपमानों का विधान देखने को मिलता है। इन्होंने प्रकृति के सौंदर्य को विशिष्ट मुहावरा देकर और भी अधिक आकर्षण बना दिया। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने प्रकृति के यानी कि ईश्वर के सौंदर्य को, उनके जो सौंदर्य है यानी उनकी वेशभूषा, उनके जो सुंदरता है, उसके विशिष्ट मुहावरा देकर यानी कि एग्जाम्पल आप कह सकते हैं अपनी भाषा में उदाहरण देकर बहुत ही अच्छा आकर्षण उसे बना दिया। लिखा है कुल मिलाकर यही कह सकते हैं कि अज्ञेय जी प्रयोगवाद के प्रतिष्ठापक हैं, यानी कि कुल मिलाकर प्रयोगवाद युग जो है उसके जो प्रतिष्ठापक, ठीक है, जो उन्होंने उस युग का जन्मदाता आप ऐसा कह सकते हैं, हालाँकि, ठीक है, प्रतिष्ठापक स्थापना करने वाले श्री अज्ञेय जी ही हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग एक दो बार पढ़ेंगे तो आसानी समझ में आएंगे। इनकी जो कृतियां हैं कुछ आप लोग याद कर लीजिएगा और उनके बारे में थोड़ा आप लोग बता दीजिएगा कि इन्होंने प्रकृति के बारे में एक सुंदर मुहावरा देकर और उन्हें और अच्छा आकर्षण उसे सुंदरता बना दिया है। तो ये ज़्यादा नहीं लिखना, बस इतना इतना लिख देंगे तो आपको काफ़ी हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के इतिहास के किस काल, ठीक है, किस काल को लेकर सर्वाधिक विवाद है, यानी कि हिंदी का कौन सा ऐसा काल है जिसमें अधिक विवाद है। चलिए पढ़ते हैं, देख लेते हैं वो भी कौन सा है, हालांकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। लिखा है कि हिंदी साहित्य के इतिहास को जिन चार कालों में विभाजित किया गया उनके नामकरण का प्रश्न भी, ठीक है, विवादास्पद रहा है। नामकरण विषयक विवाद अनेक कारणों से उत्पन्न हुआ। सर्वाधिक विवाद प्रारंभिक काल को लेकर है या, ठीक है, या वह काल है जिसके लिए विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने ढंग से पृथक पृथक, ठीक है, पृथक पृथक नाम प्रस्तुत किए हैं। भक्त काल को सभी ने भक्त काल के रूप में स्वीकार किया, किंतु रीत काल का नामकरण भी ठीक है, विवादास्पद रहा है। जहाँ तक आधुनिक काल के नामकरण का प्रश्न है, उसे आधुनिक काल तो सभी ने स्वीकार किया, किंतु व्यापक परिधि और उसमें निहित वस्तु वैविध्य के कारण उसे उपखंडों के नामकरण को लेकर किंचित विवाद है। तो ये कुल मिला के इसका जो विवाद है, हिंदी साहित्य के इतिहास के किस काल को लेकर विवाद है, तो यही जो काल हैं जिनके बारे में विवाद है, पहला तो आप लोगों ने देखा भक्ति काल और दूसरा जो है वो है रीत काल, ठीक है, और आपने उसकी उसी से जुड़े जो है आधुनिक काल, उसी को जो कहते हैं, ठीक है। तो ये जो कुछ काल हैं इनको लेकर जो विवाद बना है, हालांकि अलग-अलग कवियों के अनुसार अलग-अलग काल के नामकरण के लिए भी काफ़ी विवाद हुआ और अलग-अलग बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उन पर भी विवाद हुआ है। तो ये जो काल हैं जो मैंने आपको बताया है यहाँ पर, ये प्रारंभिक काल को लेकर और भक्ति काल, रीत काल, ये इन्हीं के एक दूसरे के नाम है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो इस काल के बारे में विवाद हुआ, तो ये ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। और लिखा है कि नई कविता, ठीक है, नई कविता कवियों का नाम उल्लेख कीजिए, यानी इसमें क्वेश्चन का कहने का मतलब ये है कि नई कविता के जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम लिखना है। तो हालांकि इसमें तो बहुत सारे कवि हैं, बहुत सारे हैं, <laughs> मैं पढ़ूंगा तो टाइम लगेगा, हालांकि बहुत सारे कवि, तो इसमें से ज़्यादा नहीं, आप लोगों को कम से कम 10 से 12 कवियों को नाम पॉइंट वाइज करके वन वन या कॉमा कॉमा करके लिख देंगे तो आपको फुल्ली मार्क मिलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। आप लोग लिख देंगे नई कविता के जो प्रमुख कवि हैं वो निम्नवत हैं। तो यहाँ पर आंसर में इसी तरह लिखा गया है कि नई कविता के प्रमुख हस्ताक्षर हैं अज्ञेय, मुक्तिबोध, नेमीचंद, भारत, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरजा माथुर, रामविलास शर्मा, भवानी प्रसाद मिश्र, ठीक है, शंकुत मथुरा, हरिनारायण व्यास, शमशेर बहादुर सिंह और बहुत सारे कवि हैं यहाँ पर, प्रभाकर मिश्र, वचन देव कुमार, यानी कि कुल मिला के ये सारे जो कवि वो नई कविता के हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा, इसमें से ध्यान से रख, यानी ध्यान से रट लीजिएगा या फिर आप लोग नोट कर लीजिएगा अपने माइंड में कि ये सारे जो कवि हैं नई कविता के हैं, तो आपको फुल मार्क मिल जाएंगे इस क्वेश्चन के, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन नई कविता से संबंधित आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मैं कह गारंटी के साथ कह सकता हूँ। पहला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था वो था महादेवी वर्मा, ओ कामायनी का, और महादेवी वर्मा से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रयोगवाद से भी संबंधित पूछे जाएंगे। तो कुल मिला के आपको कहीं ना कहीं कई नंबर आपको इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे। तो अगर ध्यान से एक दो बार वीडियो और देख लेंगे तब, लेकिन ठीक है, मैं आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, Telegram पे मैं डाल दूंगा तो वहाँ से देख लीजिएगा, परेशान मत होइएगा, तैयारी आराम से करिए, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि एग्जाम की जो डेट है वो बढ़ी गई है, तो आप लोग आराम से तैयारी करिए। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव के सब्जेक्ट का model paper चाहिए, कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, अब तक के लिए जय हिंद।